Good morning all, welcome to Learners Academy. चलो let's see, is an easy test paper on the topic probability. Probability वैसे इस साल है ही इजी, तो टेस्ट पेपर मुश्किल बनने के चांसेस भी नहीं है, ठीक है। Totally based on set theory, maximum proportion set theory पर बेस्ड है। सेट थ्योरी के प्रॉपर्टीज एंड रूल्स याद रखो तो यहाँ Probability सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। स्टार्ट करें विदाउट वेस्टिंग टाइम, कुछ चार पाँच क्वेश्चन है, स्टार्ट करते हैं। Question number one, in a class of sixty students thirty opted for NCC. Total number of students हमेशा सैंपल स्पेस के मेंबर्स होंगे, तो in a class of sixty students, साठ स्टूडेंट्स अगर टोटल हैं तो सिक्सटी यहाँ पे क्या है, एन ऑफ एस। सिक्सटी क्या है यहाँ पे, N of S, number of items in the sample space, ठीक है। ये हमने डिटेल में सब डिस्कस किया, करीब करीब एनसीईआरटी के क्वेश्चन रिपीट हुए हैं, क्योंकि कुछ नया देने का यहाँ पे स्कोप ही नहीं बनता आपके लेवल पे। ट्वेल्थ में तो फिर बहुत वास्ट है, लेकिन उसके टॉपिक्स हम अभी बात कर नहीं सकते उसके बारे में, है ना। तो ये हो गया मेरा sixty total number of students. Thirty opted for NCC, thirty two opted for NSS. तो हमको इवेंट्स मानने पड़ेंगे कि सेलेक्टेड स्टूडेंट ने एनसीसी ऑप्ट किया, उसको इवेंट ए ले लो, ठीक है ना। और सेलेक्टेड स्टूडेंट ने जो उन सारे साठ बच्चों में से एक बच्चा मैं चुनता हूं, वो चुना हुआ बच्चा एनसीसी से निकले, सेलेक्टेड बच्चा, उसको ले लो इवेंट है कि इवेंट ए क्या हुआ कि सेलेक्टेड स्टूडेंट एनसीसी से है, तो the selected student opted for NCC, selected student opted for NCC. और इसी तरीके से वो क्या हो जाएगा, ऑप्टेड फॉर एनएसएस, ठीक है। एनसीसी एनएसएस क्या होता है ये प्रियांशु बेटर बताएगा, बोलो। एनसीसी एनएसएस क्या होता है, नहीं पता? नहीं, जो आप मार्च पास्ट करते हो, एनसीसी कैडेट एनएसएस कैडेट, वही होते हैं। तो उसमें एक्चुअल क्या है, नेशनल काउंसिल ऐसे कुछ होता होगा ये। ओके एनीवेज, तो ये हो गए हमारे सिक्सटी। अब वो क्या कह रहा है कि किसने कितने किए, किसने कितने किए, थर्टी टू ऑप्टेड फॉर एनएसएस। तो आपने इवेंट एनएसएस एनसीसी, एनसीसी को ए माना है तो N of A, N of A क्या हो गया बताओ, थर्टी, और एन ऑफ बी क्या हो गया, एन का मतलब number, number of elements in the set B, तो ये कितने हो गए थर्टी टू, और थर्टी, ट्वेंटी फोर ऐसे हैं जिन्होंने दोनों के लिए ऑप्ट किया, एनसीसी के लिए भी ऑप्ट किया, एनएसएस के लिए भी ऑप्ट किया। ऑप्ट करने का मतलब समझते हैं ना, ऑप्शन चुनना, ऑप्ट करना। सो दोनों के लिए आएगा तो ए इंटरसेक्शन बी, ये कितना है ट्वेंटी फोर। ये गिवन इंफॉर्मेशन है हमारे पास। अब सवाल सुन लें उसका। पहला सवाल, इधर एनसीसी और एनएसएस को क्या बोलते हैं हम, ए और बी। एनसीसी क्या था, ए था, यस। तो इसका मतलब है आपको Probability निकालनी है इधर एनसीसी और एनएसएस, इसका मतलब है आपको Probability निकालनी है ए यूनियन बी की। सो ए यूनियन बी की सेट थ्योरी से फॉर्मूला लगा देंगे हम, क्या होता है बताओ, probability of A plus probability of B minus probability of C. कहाँ से आया, <laughs> सी तो है ही नहीं। Probability of A plus probability of B minus probability तो ए क्या है हमारा? अब इसकी Probability भी निकालनी पड़ेगी। हम नंबर्स डायरेक्ट नहीं ले सकते because we are dealing with probability अगर यही chapter question chapter number one का क्वेश्चन होता तो बस thirty plus thirty two minus twenty four निकालते, क्योंकि वहाँ पे नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स ही पूछता। यहाँ पे Probability पूछ रहा है तो इन सब की Probability निकालेंगे। कैसे? इसकी पहले अलग निकाल लेंगे। Probability of A N of A divide by N of S यानी कि थर्टी ये लेना चाय का कप थर्टी बाय सिक्सटी यानी कि वन बाय टू यहाँ से Probability ऑफ़ बी निकाल लो फॉर्मूला वही लगेगा N of B by N of S तो thirty two by sixty gives me what? thirty two by sixty gives me what? Four से काटते हैं फोर जा थर्टी टू
नहीं
फिफ्टीन फिफ्टीन अच्छा काटे ही नहीं। चलो वो भी देख लेंगे। एक बार काट के भी लिख देते हैं और बिना काटे भी लिख देते हैं। ये बात भी सही है, काटे ही क्यों? सिक्सटी एलसीएम ले लेंगे ना सबका। जोड़ना ही है तो है ना? चलो A intersection B twenty four by sixty अगर काटे तो two by five twelve two या ट्वेंटी फोर ट्वेल्व फाइव या सिक्सटी चलो, अब अपने को यहाँ पे बस यही एडिशन सब्ट्रैक्शन करना है। Probability ऑफ़ ए क्या लिखे हम? तो हम बिना काटे वाली वैल्यू लिख देते हैं। वहाँ पे हम दोनों वैल्यू लिख लेते हैं, फिर जहाँ पे जो वैल्यू काम है। अभी हम बिना काटे वाली वैल्यू लिख देते हैं thirty by sixty probability of B क्या थी? थर्टी टू बाय सिक्सटी और minus probability of intersection B क्या थी? Twenty four by sixty okay so sixty can be taken as LCM इनको ऐड सब्ट्रैक्ट करो। सिक्सटी टू में से ट्वेंटी फोर जाएगा तो सिक्सटी टू में से ट्वेंटी फोर जाएगा तो बारह में से चार गई आठ, पाँच में दो गई थर्टी एट बाय सिक्सटी उसको तो काटना ही पड़ेगा तो इसको हम टू से काट दें तो nineteen by thirty is the final answer ठीक है सेकेंड क्वेश्चन पढ़ते हैं। Second question is neither neither NCC nor NSS ना तो एनसीसी ना एसएस अब आप खुद सोचो, या तो एनसीसी या एनएसएस का उल्टा नहीं बोल रहा हूँ क्या मैं? ये कह रहा है दोनों में से कोई भी एक दे दे, चलेगा। मुझे कह रहा है दोनों ही मत दे। ना तो एनसीसी चाहिए, ना तो ईदर और का वैसे भी उल्टा नीदर नॉर होता है इंग्लिश लिटरेचर के हिसाब ग्रामर के हिसाब से भी। ठीक है ना? तो जस्ट इसका इवेंट उल्टा है। तो या तो हम कैसे निकाल सकते हैं इसको? One minus probability of A union B. अच्छा पहले लिख के बताएँ, ये लो लिख के बताते हैं। नीदर एनसीसी नीदर एनसीसी यानी कि ए नहीं चाहिए और बी भी नहीं चाहिए, इंटरसेक्शन बी भी नहीं चाहिए, ए भी नहीं चाहिए, बी भी नहीं चाहिए और दोनों काम होने चाहिए। अब इसको क्या लिखेंगे? डी मॉर्गन्स लॉ से one minus probability of A union B का का
नहीं नहीं सर
और तो पहले होता है ना अगर वन माइनस नहीं लगाते तो।
ओके तो पहले वन माइनस ना लगा के बताओ। Probability of A union B का होल डैश और इसकी Probability, ब्रैकेट्स भी इंपॉर्टेंट है। ओके, अब इसको क्या लिखेंगे? One minus probability of A union. तो अगर हमने ये लिखा या डायरेक्ट ये भी लिख दिया तो भी चलेगा। ठीक है, हम स्टेप बाय स्टेप करें, ऐसे करें। चलो तो अब उसको माइनस करना है बस, दैट्स इट. तो one minus probability of A union B यानी कि nineteen by thirty, that gives me what? Thirty में से नाइनटीन गया तो eleven by thirty second question answer बताओ। चलें थर्ड पे, कोई डाउट नहीं है। थर्ड क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन है एनएसएस तो होनी चाहिए पर एनसीसी नहीं होनी चाहिए। एनएसएस तो होनी चाहिए पर एनसीसी नहीं होनी चाहिए। तो एनएसएस होनी चाहिए ना, तो बी तो होना चाहिए और ए नहीं होना चाहिए, तो क्या लिखूँगा? बी माइनस है।
एनएसएस होना चाहिए एनसीसी अब इसको आगे कैसे सॉल्व करते हैं? बी माइनस ए को क्या लिखूँगा मैं? Probability of B minus A intersection B दोनों की Probability है आपके पास? बी की Probability क्या है? थर्टी टू बाय सिक्सटी और ए इंटरसेक्शन बी की Probability क्या है आपके पास? Twenty four by sixty okay so thirty two minus twenty four is what छः और दो आठ। Eight by sixty that comes out to be two by fifteen तीनों के आंसर मैच करो एक बार। तीन मार्क्स के क्वेश्चन है नहीं सारे? फिफ्टीन तो हर एक क्वेश्चन एक एक मार्क का हो गया। समझ आया? अब ये इस टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं, जो अभी मैंने अभी सॉल्व किए, अगर इसमें बहुत सारी चीज़ें पूछा, अभी तो दो ही चीज़ें थी ए और बी कल को ए और बी और सी भी हो सकती है। फिर कहेगा ए और बी तो हो सी ना हो, फिर कहेगा तीनों हो, फिर कहेगा तीनों ना हो, फिर कहेगा केवल ए हो ओनली ए हो, फिर कहेगा ओनली बी हो। तो इस टाइप के जब आपको लगे कि मामला ज़्यादा है, लंबा चौड़ा है तो आप इसको पूरे क्वेश्चन को वेन डायग्राम से सॉल्व कर सकते हो, इवन इसको भी कर सकते हो। अगर मैं इस क्वेश्चन को वेन डायग्राम से सॉल्व करूँ तो क्या अप्रोच होगी? और वेन डायग्राम कब लगाना चाहिए? जनरली एमसीक्यूज में। जनरली एमसीक्यूज में क्या लगाना चाहिए आपको? वेन डायग्राम क्यों क्योंकि वहाँ पे पता नहीं मतलब मैटर नहीं करता आपने कहाँ से क्वेश्चन का सॉल्यूशन किया है। सो देखो हम कैसे कर सकते हैं वेन डायग्राम में, बहुत ही जल्दी से वेन डायग्राम बना लो जल्दी से गिवन इन्फॉर्मेशन के हिसाब से। सो, जब भी हम वेन डायग्राम बनाए तो हमेशा इंटरसेक्शन से भरना शुरू करें। ये हमने आपको पहले चैप्टर में भी बताया था कहाँ से भरना शुरू करें? इंटरसेक्शन। तो इंटरसेक्शन क्या है दोनों का? चौबीस। तो ये ए ये बी, तो चौबीस बीचों बीच आ गए। अब ए में कितने थे साहब? ए में कितने थे? तीस, जिसमें चौबीस तो भर दिए ना, तो ओनली ए में ये जो बची हुई चीज है इसको ए नहीं बोलते, इसको क्या बोलते हैं? ओनली ए। ए तो ये पूरा है, ए तो ये पूरा है। आप ओनली ए में कितना भरेंगे? तीस में चौबीस के छह। अब ओनली बी में कितना भरेंगे? बत्तीस में चालीस के आठ। अब ये तीनों जोड़ो कितने हो गए? तीस और आठ अड़तीस। बच्चे तो साठ थे, तो साठ में से अड़तीस गए, यानी कि बाहर कितने बैठे हैं? देखो चौबीस और छह तीस, तीस और आठ अड़तीस, बच्चे तो साठ थे ना, तो साठ में से अड़तीस गए बाईस, यानी बाईस बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने ना ये तो ना ये ऑप्ट किया ना ये ऑप्ट किया। ओके, अब Probability बताओ। पहला क्वेश्चन है या या तो एनसीसी या एनएसएस, तो इधर और में हमेशा यूनियन होता है, पता होना चाहिए। तो अड़तीस बच्चे आउट ऑफ सिक्सटी, यही आंसर आया था पहले का, ठीक है। नीदर एनसीसी नो बाहर वाले बाईस बटे साठ, यही आंसर आया था। नीदर एनसीसी नॉर एसएस मतलब नो, जो ना तो ए में ना बी में बाहर बैठे हैं, बाईस टोटल कितने हैं? टोटल वही साठ है। NSS but not NCC, NSS but not NCC यानी ओनली बी, ओनली बी में आठ बच्चे बैठे हैं, एट बाय सिक्सटी। बस फिगर देखिए डिवाइड बाय सिक्सटी करते हैं, आंसर है या नहीं बताओ। आफ्टर ड्रॉइंग द परफेक्ट और द करेक्ट वेन डायग्राम, तो ये अनदर ऑप्शन है, आप वेन डायग्राम बना दो जल्दी से। और तीन में तो बना ही लेना चाहिए, दो में तो चलो हमने विदाउट वेन डायग्राम बना लिया, अब जैसे ए बी सी होता तो उसमें तो वेन डायग्राम बना ही लेना चाहिए, चाहे से उसने बोला है नहीं बोला है, हम रफली बना के हमारा श्योर कर सकते हैं हम कर रहे हैं जो सही कर रहे हैं।
समझ गए? चलें सेकंड क्वेश्चन पे। Okay second question the number lock of a permutation combination के क्वेश्चन हैं अब हमारे पास मिसलेनियस वाले, और तो कुछ बनता ही नहीं इसमें, दे क्या? तो मिसलेनियस के ही डाले मैंने। The number lock of a suitcase is four wheels चार व्हील्स का एक सूटकेस है पासवर्ड पैटर्न के जो सूटकेस होते हैं। Each label with digits zero two nine zero two nine में डिजिट्स मेंशन है हर एक पे। लॉक ओपन हो जाता है सीक्वेंस ऑफ़ फोर डिजिट्स से, जिसमें रिपीटेशन अलाउड नहीं है। ठीक है फोर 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 ऐसा कोई कोड नहीं बन सकता। फोर वन सेवन टू ऐसा ज़रूर बन सकता है। रिपीटेशन अलाउड नहीं है। What's the probability of a person getting right sequence to open the seat तो एक चोर को बैग हाथ लगा और चोर को ये भी पता है, जो, देखो, जो चीज़ हमको पता है ना, वो चोर को भी पता है। हमको पता करने से क्या जिसको खोलना है उसी को तो पता है तो उसको पता है ये चीज़ कि इसमें रिपीटेशन तो अलाउड नहीं है। तो रिपीटेशन अलाउड नहीं है तो अब उसके पास टोटल केसेस कितने वो कोड बनाने के और उसमें से करेक्ट केस कौन सा होगा और उसकी संभावना क्या है कि उससे सूटकेस खुल जाएगा। तो करेक्ट केस तो एक ही है सूटकेस खोलने का। टोटल कितने हैं वो सोचना है आपको। तो टोटल आपको ये सोचना है कि दस डिजिट में से चार डिजिट के कितने कितने परमुटेशन बन सकते हैं। नॉट कॉम्बिनेशन परमुटेशन क्योंकि सीक्वेंस भी मैटर करेगा ना। जैसे मैंने zero one two three four five six seven eight nine ये दस डिजिट है। अब पहले तो मैंने सिलेक्शन किया कि सर मेरा लकी नंबर थ्री है, मैं थ्री सेलेक्ट करूँगा। किसी ने कहा मेरा सेवन है, मैं सेवन सेलेक्ट करूँगा। मेरा वन है, मैं वन सेलेक्ट करूँगा और मेरा सर एट है, मैं एट सेलेक्ट करूँगा। तो नंबर तो भैया आपने सेलेक्ट कर लिए, लेकिन इन चार नंबरों से भी पता नहीं कितने कोड बन सकते हैं। One three seven eight, one seven three eight, three one seven eight eight three one seven, eight seven three one, बहुत सारे बन सकते हैं। इनमें से भी अगर मान लो आपको कहीं से हिंट भी मिल जाए कि यही चार नंबर थे तो भी बहुत सारे कोड्स बन सकते हैं ना। उनमें से भी किसी एक कोड से सूटकेस खुलता है ना, यानी सूटकेस खुलता है तो सीक्वेंस मैटर करता है ना, करता है तो परमुटेशन होगा या कॉम्बिनेशन होगा? परमुटेशन, क्योंकि कॉम्बिनेशन में तो जस्ट सिलेक्शन की बात होती है। दैट मीन्स आपको दस डिजिट में से चार डिजिट नहीं, चार डिजिट अरेंज करने हैं, सेलेक्ट नहीं करने क्या करने हैं? अरेंज करने परमुटेशन का मतलब होता है नंबर ऑफ़ अरेंजमेंट्स और कॉम्बिनेशन का मतलब होता है नंबर ऑफ़ सिलेक्शंस। तो आपको सेलेक्ट नहीं करना है, जस्ट उसको अरेंज भी करना है। तो टेन पी फोर तरीके टोटल हो जाएँगे और उसमें से एक करेक्ट सीक्वेंस है जिसमें वो बॉक्स, वो जो बॉक्स है वो सूटकेस है वो खुल जाता है, राइट? हम्म, ठीक है, ओके। सो क्या आंसर आ जाएगा मेरे? प्रोबेबिलिटी, रिक्वायर्ड प्रोबेबिलिटी क्या आ जाएगी? Correct sequence is one, total number of ways कितने हो जाएँगे? टेन पी फोर को सॉल्व करना है, टेन पी फोर सॉल्व करना आता है आपको। Ten factorial divided by ten minus four यानी सिक्स फैक्टोरियल, डन। इसको फर्दर सॉल्व करो तो one divided by six factorial या तो ऊपर ले जाओ, सिक्स फैक्टोरियल ऊपर ले गया मैं, या काटूँगा ना तो उससे भी। So ten into nine into eight into seven into six factorial divided by six factorial से सिक्स कैंसिल आउट। सो इसको करो मल्टीप्लाई कितना आएगा? Nine into seventy two, seventy fourteen, seven forty nine, fifty five zero four zero is the final answer. ये संभावना है। बोलो कोई दिक्कत?
सेट्स वाले चैप्टर में और परमुटेशन वाले चैप्टर में जो काम करते थे उसको जस्ट Probability में कन्वर्ट कर रहे हैं यहाँ पे। देखा आपने? अब ये काम जो है टोटल नंबर ऑफ वेज निकालने का परमुटेशन में करते थे, अब उसको Probability के नजरिए से देख रहे हैं कि उसमें एक ही, अगर वो कहता है कि इसमें दो सीक्वेंस करेक्ट हैं तो two divided by five zero four zero संभावना हो जाती। चलें थर्ड क्वेश्चन में, मतलब इसका सेकंड पार्ट में। ओके, कर दूं डिलीट। ये वाला अटेम्प्ट किया या सेकंड वाला? ये वाला किया, ओके। सेकंड वाला नहीं किया इस किसी ने भी? ये किया है साक्षी ने। हम्म, इसका सेकंड वाला किया है क्या?
हम्म।
अच्छा, सेकंड वाला किया है भाई इसने।
ये नहीं होती है।
क्या?
साक्षी ने नहीं किया।
अच्छा, साक्षी की तो आपके पास है। ओके चलो। The probability that Sakshi will get an electrician contract is 2 by 5 and the probability that she will not get a plumbing contract is 4 by 7 and the probability of getting at least one contract is 2 by 3. Find the probability that she will get both the contracts. सवाल समझ आया? कोशिश करो समझने की। साक्षी नाम की कोई कॉन्ट्रैक्टर है जो कि गवर्नमेंट टेंडर या ठेके लेती है।
हम्म।
अब उसने इलेक्ट्रिशियन का कॉन्ट्रैक्ट ले लिया, भाई इलेक्ट्रिसिटी फिटिंग करेगी वो किसी एरिया में। अब ले लिया तो उसकी घर का रास्ता नहीं कि उसने चाहा मेरे को मिल जाए और मिल जाए, बहुत सारे लोग लगे हैं लाइन में, उसको मिल जाए इसकी क्या संभावना है? टू बाय फाइव।
हम्म,
और फिर प्लम्बिंग कॉन्ट्रैक्ट भी के लिए भी अप्लाई किया है, उसको ना मिलने की संभावना क्या है? Four by seven. एक को मिलने की संभावना दे रखी है, एक को ना मिलने की संभावना, तो ना मिलने से मिलने की निकाल लेंगे सेकंड वाले की भी। अब दोनों की संभावना पता चल गई आपको। अब दोनों में से कोई एक कॉन्ट्रैक्ट तो उसको मिलेगा, इसकी संभावना भी दे रखी है। अब दोनों में से कोई एक का मतलब क्या होता है, या तो ये या वो, या फिर दोनों भी मिल सकते हैं, यानी कि ए यूनियन बी। तो ए की Probability निकल रखी है, बी की Probability निकल रखी है, ए यूनियन बी की दे रखी है, क्या चाहिए?
एट।
ए इंटरसेक्शन बी की। दोनों कॉन्ट्रैक्ट उसको मिल जाए, वेरी इजी। ओके, तो इसमें इवेंट्स हम मान लेंगे ए एंड बी, या ई और पी मान लो। ई इवेंट है कि Sakshi will get electrician contract, will get an electrician contract. ये तो इवेंट्स मान लिए हमने। आपको हमेशा कहा है बेटा कि आप क्लास में अगर कोई क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करते टेस्ट में तो आप घर जाके उसको ट्राई जरूर किया करो, क्योंकि अल्टीमेटली क्वेश्चन वो नहीं आएगा जो हम कर रहे हैं, उस टाइप का आएगा, बिल्कुल नया, different, full of surprises. Maths का पेपर कहते हैं ट्वेल्थ क्लास का फुल ऑफ सरप्राइजेस होता है, वो आएगा पेपर ट्वेल्थ में बेटा, तो उस टाइप का आएगा। तो आपको क्वेश्चन नहीं करना है, आपको क्वेश्चन करने की टेक्निक समझनी है। कैसे हम क्वेश्चन को रीड करके उसमें से टेक्निक समझेंगे, वो कैसे सीखोगे जब आप क्वेश्चंस करोगे, मेरे करवाने से थोड़ा समझो। सो, जो क्वेश्चन आप क्लास में अटेम्प्ट नहीं करते, घर जाके चैलेंज लिया करो कि इसको मैं एनालिसिस से पहले पहले मैं ही करके चली जाऊंगा, ये अपने आप को चैलेंज दिया करो, ठीक है। Don't wait for the teacher to ask कि आपको ये करना है। Plumbing contract, P event, Sakshi will get a plumbing contract.
ठीक है? अब as per the given information हाँ इलेक्ट्रिशियन कॉन्ट्रैक्ट मिलने की संभावना दे रखी है, यानी पी ऑफ़ ई गिवन है। ओके कितनी गिवन है? Two by five as per the given information plumbing contract नहीं मिलने की संभावना गिवन है, यानी पी डैश की संभावना गिवन है। वैसे आप देखो ई और पी मत माना करो ए और बी ही सही रहते हैं, क्योंकि पी ऑफ़ पी पढ़ने में भी अजीब लगता है। ये आपको अच्छे समझ में आए, इसलिए मैं इलेक्ट्रिशियन से ई प्लम्बिंग से पी ले लेता हूँ। भाई, आपकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी बने। एग्ज़ाम में आप स्टैंडर्ड लेटर्स यूज़ करें। ई यूज़ किया तो एफ़ यूज़ करें ए यूज़ किया तो बी यूज़ करें ओके पी डैश की Probability कितनी है? Four by seven sir P dash की Probability का क्या मैं अचार डालूँगा? मत डाल पी ऑफ़ पी निकाल ले इसमें से। One minus P of P dash that means one minus four by seven that gives me three by seven अब थ्री बाय सेवन तो काम का है ना तेरे? ये काम का है और ये काम का है। और दोनों में से कोई एक कॉन्ट्रैक्ट मिल जाए एटलीस्ट का मतलब हमेशा यूनियन होता है। यानी एटलीस्ट का मतलब ये एक भी मिल जाए, दो भी मिल जाए। तो ये मिल जाए तो भी चलेगा, ये मिल जाए तो भी चलेगा, दोनों मिल जाए तो भी चलेंगे। तो इस चीज़ को क्या कहेंगे भाई, ये भी मिल जाए, ये भी मिल जाए, दोनों मिल जाए, यूनियन ही कहेंगे। सो आपको पहले आप इसे लिख दोगे probability of Sakshi will get at least at least one contract. अब ये बात तो आपको देखो नाइन्थ क्लास समझाने की probability is total and language based question, logic based question, language based question. Language का ही खेल है Probability में और क्या है क्या। तो एटलीस्ट वन कॉन्ट्रैक्ट को मैं कहूँगा इसकी लैंग्वेज में ई यूनियन पी, और ये गिवन है, कितना गिवन है बेटा? टू बाय थ्री।
Two
अब आपको क्या चाहिए? Probability Sakshi will get both the contracts, will get both the contracts. इसको हम मैथमेटिकल नोटेशन में क्या कहेंगे? Probability of E intersection P. अब आप फॉर्मूले बच्चे थोड़ा ना फॉर्मूले में रख के देखो, आप डायरेक्ट निकालोगे probability of E plus probability of P minus probability of E union P. बोलो सही रखा क्या मैंने फॉर्मूला? ई यूनियन की निकालनी होती है तो ये माइनस करता हूँ, तो इंटरसेक्शन की निकालूँगा तो यूनियन माइनस करूँगा। इक्वेशंस में टर्म्स को इधर उधर करके तो सीधे रखना है आप अपने को, ऐसे नहीं कि सर मैं तो पहले फॉर्मूला लिखूँगा यूनियन बी का फिर मैं मिसिंग वैल्यूज निकालूँगा। ई की Probability क्या है? टू बाय फाइव, पी की क्या है? थ्री बाय सेवन, और ये क्या है? Two by three. Five seven and three का LCM one zero five,
हाँ sir one zero
twenty one two जा फोर्टी टू, फिफ्टीन थ्री जा forty five, seven five thirty five two जा सेवेंटी। करो ऐड, एट्टी सेवन में से सेवेंटी क्या सत्रह,
eighty sir
कटेगा नहीं, seventeen by one zero five done. Again equation based on the set theory. चले next question number three. Question number three में आपके पास ऑप्शंस नहीं थे, बट क्वेश्चन नंबर थ्री बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लेवल पे, इसलिए इसका बनना इस टेस्ट पेपर में बनता है, इसकी जगह बनती है यहाँ पे। आ जाओ, if four digit numbers greater than five thousand है तो एनसीईआरटी का क्वेश्चन बट इंपॉर्टेंट है।
एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच डिजिट से आपको पाँच हज़ार से बड़ा नंबर बनाना है। वो तो हो गए टोटल केसेस। उसमें से क्या संभावना है? आपका बना हुआ नंबर डिविजिबल बाय फाइव है, ये है फेवरेबल केसेस। ओके, उसमें भी पहला क्वेश्चन डिजिट्स रिपीटेशन अलाउड है और रिपीटेशन अलाउड नहीं है। तो मैं फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल डिजिट्स लिख लेता हूँ। अवेलेबल डिजिट्स क्या है हमारे पास? अवेलेबल डिजिट्स क्या है हमारे पास? क्या है? Zero, one, three, five and seven. Okay, number मुझे पाँच हज़ार से बड़ा बनाना है, ये फिक्स है और डिजिट्स ये यूज़ करनी है। ओके, तो पहले तो टोटल केसेस काउंट करें और टोटल केसेस में पहले पहला वाला क्वेश्चन उठा लेते हैं, the repetition of digits is allowed. तो repetition of digits is allowed में टोटल केसेस कितने होंगे, है ना? टोटल नंबर्स या टोटल केसेस। तो टोटल केसेस में मेरे पास चार ब्लैंक से बनने के लिए, पहला ब्लैंक, दूसरा ब्लैंक, तीसरा ब्लैंक, चौथा ब्लैंक। अब पाँच हज़ार से बड़ा नंबर बनाना है आपको, वो टोटल केस में काउंट होगा। ओके, तो पाँच हज़ार से बड़ा नंबर बनाने के लिए आप पहली डिजिट को या तो पाँच से भरोगे या सात से भरोगे, बताओ और कोई ऑप्शन है आपके पास? बोलो। पाँच से भरोगे तो ही पाँच हज़ार से बड़ा नंबर बन सकता है या सात से भरोगे, ठीक है। और बाकी डिजिट्स को आप जब रिपीटिशन ही अलाउड है तो वापस पाँच से भर दो, वापस सात से भर दो, वापस पाँच से भर दो, वापस सात से भर दो, किसी से भी भर सकते हो। तो इसको भरने के कितने तरीके हो गए? दो तरीके। इसको भरने के सारे डिजिट्स अलाउड है, वापस रिपीट करना तो पाँच के पाँच क्यों अलाउड है ना?
तो एक तो उधर आ गया।
तो अलाउड है ना रिपीटिशन, जो इधर भर दिया वो भी भर सकता हूँ ना, वही तो फर्क है। जो इधर करेंगे हम चार, इधर तो रिपीटिशन ही अलाउड है। तो जो अगर सपोज करो मैंने पाँच यहाँ भर दिया, आप नंबर ये भी ले सकते हो फाइव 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 फाइव, ठीक है। तो इसके पाँच तरीके, इसके भी पाँच तरीके, इसके भी पाँच तरीके, पर एक नंबर ऐसा है जो इन तरीकों में आएगा और वो मेरे को अलाउड नहीं होगा। पहले तो चलो टोटल तरीके देख लेते हैं। ओके, तो कितना हो गया? टू फाइव जा टेन, टेन फाइव जा फिफ्टी, फिफ्टी फाइव जा टू फिफ्टी। लेकिन इन टू फिफ्टी नंबर्स में से एक नंबर आपका पाँच हजार भी बना होगा। जब आप पाँच यहाँ भर दोगे और रिपीटिशन अलाउड है ना आपका, तो जीरो जीरो जीरो, तो ये फाइव थाउजेंड भी तो इस दो सौ ढाई सौ नंबरों में से एक नंबर है। तो इसको मैं यहाँ से हटा दूँ, माइनस वन, है ना। ये नंबर कौन सा है? नंबर फाइव थाउजेंड, क्योंकि आपको ग्रेटर देन फाइव थाउजेंड।
उससे बड़ा
तो टोटल केसेस कितने हो गए बोलो?
टू फोर्टी
टू फोर्टी नाइन। अब फेवरेबल केस निकाल लें। फेवरेबल केसेस में से इन दो सौ उनचास नंबरों में से अब पाँच से डिविजिबल चाहिए आपको, है ना। होंगे इसमें से ही, लेकिन कितने होंगे वो सोचना है। फेवरेबल केसेस, तो फेवरेबल केसेस में वापस मैं ब्लैंक बना देता हूँ। तो अब तक जो मैं नंबर बना रहा था उसमें मैं यूनिट डिजिट पे पाबंदी नहीं रख रहा था, अब मैं यूनिट डिजिट पे पाबंदी रखूँगा क्योंकि मुझे डिविजिबल बाय फाइव चाहिए। क्या चाहिए? डिविजिबल बाय फाइव। तो अगेन पहला नंबर तो फाइव एंड सेवन से हम भर सकते हैं, दूसरा तीसरा किसी से भी भर दो, और लास्ट में जीरो और फाइव।
तभी फाइव से डिविजिबल होगा, बोलो। तो ये वाले नंबर दो प्लेसेस से, ये वाला नंबर पाँच प्लेसेस से, ये वाला नंबर पाँच प्लेसेस से, अब ये वाले के भी दो ही केसेस हो गए। जैसे उसमें पाँच केसेस थे तो यहाँ पे कितने हो गए? दो केसेस। तो पहले तो वही कितने नंबर्स बने? बोलो, टू फाइव या टेन फाइव या फिफ्टी टू या हंड्रेड हंड्रेड केसेस बन गए। क्या इसमें भी वो पाँच हज़ार शामिल है? सोचो जरा, बिल्कुल है। पाँच इधर भर सकता हूँ और ज़ीरो यहाँ भर सकता हूँ मतलब पाँच ज़ीरो ज़ीरो शामिल है ना? तो इसमें से भी वो एक केस हटाना पड़ेगा। बोलो, ओके। आप ऐसे नहीं कर सकते कि सर एक काम करते हैं, एक केस उसमें से भी हट रहा है, एक केस इसमें से भी हट रहा है, दोनों से मत हटाओ। तो उसमें Probability का करेक्ट इवैल्यूएशन नहीं होगा, क्योंकि पचास बटे ढाई सौ, नहीं सौ बटे ढाई सौ इज़ नॉट इक्वल टू दो सौ निन्यानवे बटे दो सौ उनचास। न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से अगर एक एक नंबर माइनस करते हैं तो फ्रैक्शन की वैल्यू सेम थोड़ा आएगी। हाँ, अगर ये डबल और ट्रिपल करने की बात होती, मल्टीप्लाई करने की बात होती, तो फिर दोनों में ही ना करते तो चल जाता, लेकिन माइनस और प्लस करने की बात है ना। सो, यहाँ पे एक नंबर अभी भी आपको फाइव थाउज़ेंड इस फेवरेबल में भी आ गया। आपको चेक करना है थोरोली कि यार फेवरेबल में भी वो केस आया नहीं है, ये मल्टीप्लाई सही किया है ना, टू फाइव टेन फाइव फिफ्टी, ठीक है। सो नाइनटी इसमें भी वो एक केस आया है, अगर नहीं आता तो माइनस नहीं करता मैं। इसमें भी आया ninety nine. So required probability क्या हो जाएगी बताओ? Favourable case divided by total number of case required, यहाँ लिख देते हैं रिक्वायर्ड Probability. क्वेश्चन में से लाइन लिखनी होती है because presentation also matters in class twelfth. The probability of forming a number divisible by five, ठीक है ना, out of all the numbers, out of all the four digit numbers greater than 5000 which are uh, formed from the digit 0 1 is given by probability of is given by probability equal to favorable case divided by total cases. So favorable cases are 99, total cases are 240. ठीक है, बोलो कोई doubt? So although we are studying maths, but आपको प्रेजेंटेशन पे भी ध्यान देना है, जो कि आप बिल्कुल नहीं देते हो। आपकी कई बार मैंने शीट्स देखी है, अभी तो चलो मैं इस चीज पे नहीं फोकस कर रहा हूँ, लेकिन Class 12 में मार्क्स नहीं मिलेंगे बेटा, ठीक है। और आपकी ओवरऑल लर्निंग भी रुकी रहेगी कहीं ना कहीं। ये कट सकता है क्या? काटो ना इसको, thirty three by eighty three, आपकी ओवरऑल लर्निंग भी रुकी रहेगी, है ना। खास करके if any one of you is trying to become a civil servant in the future, तो उसको तो प्रेजेंटेशन आज ही सीखनी है, ऐसे मानो, ठीक है। यूपीएससी एग्जाम अगर ऐसा कुछ आरएस एग्जाम फाइट करना है तो वहाँ पे तो answer writing is the most crucial thing. आपको पास नॉलेज है लेकिन आपको लिखना ही नहीं आता तो वो एग्जाम क्लियर नहीं होगा। अभी से सीखो हर चीज, है ना। चलो, repetition of digits is not allowed. अब ये केस थोड़ा सा टेढ़ा है क्योंकि अब की बार रेपिटेशन अलाउड नहीं है। तो टोटल केसेस और वही फेवरेबल केस, तो टोटल केसेस के हिसाब से ब्लॉक्स बना रहा हूँ मैं।
वन टू थ्री फोर अब टोटल केसेस में रिपीटिशन तो अलाउड है नहीं और पाँच हज़ार से बड़ा नंबर चाहिए। तो पहला डिजिट वही पाँच और सात से भर सकते हो। तो एक डिजिट तो यहाँ पे भर दिया ना आपने। तो अब उसको भरने के, इसको भरने के तो दो तरीके हैं। इसको भरने के तो कितने तरीके? दो तरीके। लेकिन एक भर दिया, अब रिपीटेशन अलाउड नहीं है तो उसको भरने के एक तरीका कम हो गया। चार तरीके मतलब चार पाँच डिजिट में से एक डिजिट भरा गया तो चार ही डिजिट्स बचे। आगे पहुँचते पहुँचते तीन ही बचे और उसके आगे भी पहुँचते पहुँचते कितने बचे? दो ही बचे। तो एक बार के लिए तो सर टोटल केसेस मेरे ये बन रहा है। अब एक बार मल्टीप्लाई कर लेते हैं। टू फोर जा एट एट थ्री जा ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फोर टू जा फोर्टी एट। अब सोचो वो पाँच हज़ार से बड़ा नंबर का पंगा यहाँ पर भी आएगा या नहीं आएगा? आएगा, आ सकता है क्या? क्योंकि जब रिपीटेशन ही अलाउड नहीं है तो तीन बार ज़ीरो कैसे लिखोगे? लिख सकते हो क्या? आप पाँच भरोगे तो ज़ीरो आप या तो यहाँ भर दोगे तो आगे नहीं भरने में आएगा तो नंबर बड़ा हो जाएगा ऑटोमेटिकली या चलो आखिरी आखिरी में भर दोगे तो इधर कुछ और नंबर भर रखे होंगे जैसे वन और फाइव तो पाँच हज़ार एक सौ पचास भी इससे बड़ा हो जाएगा। तो इस बार वो पाँच हज़ार वाला नंबर इसमें से माइनस करने की ज़रूरत है क्या? नहीं है। चाहे आप पाँच भरो, चाहे आप सात भरो। तो ये मेरे टोटल केसेस हो गए कुल मिला के फाइनली। फेवरेबल केसेस की बात करें, फेवरेबल केसेस ब्लॉक्स बना देता हूँ मैं। अगेन पहला नंबर, अब डिविजिबल बाय फाइव भी सोचना है आपको। तो सपोज़ करो मैंने पहला नंबर को भरने के दो केसेस यहाँ पे ले लिए और पिछली बार की तरह चार नहीं, अब देखो जो कमज़ोर कड़ी होती है पहले उसको भरा पड़ जाता है, तो इसके बाद सीधे यूनिट प्लेस को भरो, फिर बीच में तो कुछ भी भर सकते हैं ना, जिसमें सारी छूट है उसको आखिरी में काम करना है उस काम को। तो अब इधर आओ, अब इधर आपको ज़ीरो और फाइव ही चाहिए, बट प्रॉब्लम यह है कि सर रेपिटेशन अलाउड है ही नहीं, तो अगर आपने पाँच वहाँ भरा है तो यहाँ कैसे भरोगे, नहीं भर सकते। अगर आपने सात वहाँ भरा है तो यहाँ पे दो प्लेसेस, दो ऑप्शन है आपके पास। अगर आपने पाँच वहाँ पे भरा है तो आपके पास ऑप्शन एक ही है वहाँ पे। तो इस बार फेवरेबल केसेस भी दो तरीके से बनेंगे। एक बार तो आप पाँच भर दो पूरा, देख लो क्या होता है उससे, और लगाओ बीच में, और एक बार आप सात भर के देख लो फिर क्या होता है आपके साथ, और फिर दोनों के केसेस को ऐड कर दो। इस बार मैंने यहाँ पे सात भर दिया। चलो जी, अब अगर आपने वहाँ पाँच भरा है तो यहाँ ज़ीरो भरना फिक्स है, लेकिन अगर आपने यहाँ पे सात भरा है तो वहाँ ज़ीरो और पाँच में से कुछ भी आ सकता है। यस और नो, क्योंकि आपको डिविजिबिलिटी भी चेक करनी है। सो, पहले केस में और दूसरे केस में पहली डिजिट भरने का तो एक एक तरीका फिक्स, एक ही डिजिट भर रहे हैं तो एक ही तरीका फिक्स से भी यही भरूँगा। आखिरी डिजिट भरने का इसमें एक तरीका और आखिरी डिजिट भरने के इसमें दो तरीके। अब दो डिजिट दोनों में भर चुके हो तो डिजिट तीन बची है, तीन तरीके, दो तरीके, तीन तरीके, दो तरीके। बीच के दो डिजिट का तो वैसे भी कुछ सोचना ही नहीं था ना।
Into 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 पाँच हज़ार इसमें आएगा क्या? जब टोटल में नहीं आया तो उसके छटके जो नंबर आ रहे हैं उसमें कहाँ से आ जाएगा? टोटल में आता तो सोचता मैं, टोटल में नहीं आया तो वो तो सोचना ही नहीं है। फोर थ्री थ्री टू जा सिक्स नंबर ये हो गए एंड थ्री टू जा सिक्स टू जा ट्वेल्व नंबर ये हो गए तो total favourable cases are eighteen ये टोटल केसेस हैं, ये फेवरेबल सो रिक्वायर्ड Probability हो जाएगी मेरी रिक्वायर्ड Probability हो जाएगी मेरी फेवरेबल केसेस है हमारे eighteen divide by forty eight six three जा एटीन सिक्स एट जा forty eight three by check करो आंसर चेक कर लिया?
सही है।
चले let's go to the next question fourth one okay Out of 100 students, two sections of 40 and 60 are formed. If Vivek and Priyanshu are among the 100 students, what's the probability that they both enter the same section? They both enter the different section. देखो सवाल है कि 100 स्टूडेंट्स में से दो सेक्शंस हमने बना दिए। ये तो है टोटल टोटल कितने? 100 स्टूडेंट्स हमने कितने बनाए? दो सेक्शंस एक सेक्शन ए है, एक सेक्शन बी है। तो ए सेक्शन में हमने बना दिए forty students and B section में बना दिए साठ। यहाँ तो कोई doubt section A section B ये सेक्शन है हमारा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब विवेक एंड प्रियांशु नाम के दो बच्चे हैं उन सौ में से। तो क्या संभावना है दोनों को सेम सेक्शन मिला? और क्या संभावना है दोनों को डिफरेंट सेक्शन मिला? तो अगर विवेक एंड प्रियांशु को सेक्शंस अलॉट हो रहे हैं तो इस एक्सपेरिमेंट का सैंपल स्पेस क्या होगा वो सोच लेते हैं। ठीक है? विवेक एंड प्रियांशु को अगर सेक्शंस अलॉट हो रहे हैं, भी किसी को ये सेक्शन अलॉट हो रहा है, किसी को भी तो उसके क्या सैंपल स्पेस बनेगा? तो सैंपल स्पेस ये बनेगा कि लेट से पहला जो बच्चा है वो है विवेक और दूसरा बच्चा है वो है प्रियांशु। तो हो सकता है कि पहले विवेक को भी, ये विवेक है और ये प्रियांशु है तो हो सकता है विवेक को भी ए सेक्शन मिला हो और प्रियांशु को भी ए सेक्शन मिला हो। या ये भी हो सकता है कि विवेक को तो ए सेक्शन मिला हो और प्रियांशु को बी सेक्शन मिला हो, या ये भी हो सकता है कि विवेक को बी सेक्शन मिला हो और प्रियांशु को ए सेक्शन मिला हो, या फिर ये भी हो सकता है कि दोनों को बी सेक्शन मिला हो। इसके अलावा कुछ हो सकता है क्या? तो इस एक्सपेरिमेंट का सैंपल स्पेस ड्रॉ कर दिया मैंने। अब आपको इसमें से कौन सा केस चाहिए? पहला क्वेश्चन है they both enter the same they both enter the same probability both enter the same section तो both enter the same section का मतलब इसमें से कौन सा कौन सा केस काउंट हुआ बोलो? ए ए और बी बी तो probability of A A comma B B ऐसे लिखोगे? ऐसे लिखोगे? या फिर और लगा दो probability of A A या तो ये, या फिर Probability ऑफ़ बी भी। आप क्या करें? तो इसको भी ए मिला, इसको भी ए मिला तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ probability of A multiplied by probability of A क्यों? एंड के केस में अपन करते हैं एंड लगा दो, चलो पहले एंड लगा दो। भाई, ये पहला नंबर जो है विवेक का है, दूसरा नंबर प्रियांशु का। तो विवेक को भी ए मिला और प्रियांशु को भी ए मिला। और विवेक को भी बी मिला एंड प्रियांशु को भी बी मिला। डन अब दोनों काम करने होते हैं तो मल्टीप्लाई करते हैं इंटरसेक्शन लगाते हैं और दोनों में से कोई एक काम करना होता है तो प्लस लगाते हैं। समझ गए? तो यहाँ से Probability ऑफ़ ए और Probability ऑफ़ बी पहले ही निकाल के रखो। Probability ऑफ़ ए कैसे निकलेगी? फोर्टी बाय हंड्रेड जिसको मैं कह सकता हूँ टू बाय फाइव और Probability ऑफ़ बी कैसे निकलेगी? सिक्सटी बाय हंड्रेड जिसको मैं कह सकता हूँ थ्री ऑन फाइव कह सकता हूँ? तो Probability ऑफ़ ए क्या हो जाएगा? निकाल रखी है मैंने पहले अगर ये सब नहीं गिवन होता तो फिर क्या होता? ये सब इक्वली लाइकली हो जाते हैं, इसकी भी वन बाय फोर इसकी भी वन बाय फोर इसकी भी वन बाय फोर जैसे कॉइन के टॉसिंग में होता है। तो फिर one by four one by four one by two chances ये हो जाते हैं ना। लेकिन आपको डेटा गिवन है तो अब आपको डेटा के हिसाब से चलना है। अब आप इक्वली लाइकली आउटकम्स नहीं लोगे, अब एक्सियोमेटिक अप्रोच लगाओगे एक्सियोमेटिक अप्रोच कहती है, अंदर घुसो, हर एक आउटकम के अलग अलग निकालो। तो अलग अलग निकालना शुरू करें हमने, इसकी अलग निकाली टू बाय फाइव एंड के केस में Probability ऑफ़ वापस टू बाय फाइव और के केस में plus three by five two three five तो the answer is two by five का स्क्वायर यानी four by twenty five nine by twenty five nine plus four thirteen by twenty five okay second question probability they both enter the different section.
Two by five plus five thirteen by twenty
अब इन दोनों में से कोई एक काम ही तो होगा कि या तो दोनों को सेम सेक्शन मिलेगा या डिफरेंट मिलेगा। तो चाहो तो वन में से माइनस करके निकाल सकते हैं, क्योंकि अगर ये होगा तो वो नहीं होगा और वो होगा तो ये नहीं होगा। समझ रहे हो? So probability both enter the different section के दो तरीके हैं अब करने के। पहले तो चलो ये वाला तरीका देख लेते हैं, है ना? एंटर the different section इसमें कौन कौन से केसेस काउंट होंगे? ए बी और बी ए वाले? कि पहला वाला कौन था? विवेक। विवेक को ए मिले और प्रियांशु को बी मिले। या फिर उसको ए मिले, उसको बी मिले और उसको ए मिले। ठीक है तो probability of A multiplied by probability of B plus probability of B multiplied by probability of A. Fine. Probability of A क्या है? कैलकुलेट करो। Two by five into B क्या है? Three by five plus B क्या है? थ्री बाय फाइव और ए क्या है? टू बाय फाइव तो ये दोनों सेम ही तो एक्सप्रेशन हैं, दुगना कर दूँ सीधे ही। Two into two by five into three by five तो इट्स लाइक टू टू जा फोर थ्री जा twelve by twenty five check करो, वन में से माइनस करते तो भी तो ये निकलता। तो इसको मैं चाहूँ तो ऐसे भी कर सकता हूँ, इसके आगे लिख दूँ।
इसको आगे लिख दूँ, one minus probability of both enter the same section, और उसकी Probability मैं पहले निकाल के आया हूँ, one minus thirteen by twenty five, that means twelve by twenty five. So इस तरीके से भी किया जा सकता है, उसमें भी मार्क्स मिल जाएँगे और खोल के किया तो भी मार्क्स मिल जाएँगे। बताओ any doubts? Permutation and combination से तो हम कर सकते हैं। देखो परमुटेशन कॉम्बिनेशन से कर, सवाल ये नहीं कि कर सकते हैं क्या, कर तो सकते हैं, बट मुझे दो बच्चे चुनने हैं तो दो बच्चों के अरेंजमेंट के चार केसेस होंगे। इसको कैलकुलेट करने के लिए, इतनी सी बात को कैलकुलेट करने के लिए आप परमुटेशन कॉम्बिनेशन का सहारा क्यों लें?
दो तरीके
ठीक है, परमुटेशन कॉम्बिनेशन चैप्टर कब आया? जब हमारा स्कोप बढ़ गया।
हम्म,
छोटी मोटी चीजें तो टेंथ क्लास तक अपन उंगलियों पे वैसे ही सैंपल स्पेस ड्रॉ कर देते थे ना। तो दो लोगों को अरेंज करना है आपस में दो प्लेसेस पर, तो कितने तरीके होंगे?
दो तरीके चार तरीके
दो लोगों को अरेंज करना है,
दो जगह।
मेरे पास दो प्लेसेस हैं भरने के लिए और उनको भरने के दो ही तरीके हैं। तो इधर एक जने को भर सकता हूँ, रिपीटिशन भी अलाउड है, तो टू इंटू टू फोर तरीके हो गए ना भाई। दो प्लेसेस हैं, यहाँ पे दो लोग बैठ सकते हैं विवेक और ये, यहाँ पे भी दो लोग बैठ सकते हैं, तो चार तरीके ऐसे ही कैलकुलेट हो गया ना। ओके, अच्छा एक और चीज सुनो, परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन हमेशा एक्चुअल जो pure permutation and pure combination लगता है वो हमेशा रेपिटेशन नॉट अलाउड पे लगता है। जब आपको नंबर सेलेक्ट करने तो आप विदाउट रेपिटेशन सेलेक्ट कर रहे हो। अगर आप विथ रेपिटेशन सेलेक्ट कर रहे हो तो ना तो परमुटेशन लगता है ना कॉम्बिनेशन लगता है, वहाँ पे लगता है मल्टीप्लीकेशन थ्योरम ऑफ काउंटिंग जो हमने सीखी थी, परमुटेशन कॉम्बिनेशन से भी एक एक्सरसाइज पहले जो हमने सीखी थी, तो यहाँ पे टू इंटू टू लगेगा। और मान लो ऐसा होता कि ए ए और बी बी अलाउड नहीं होता, रेपिटेशन अलाउड नहीं होता, तो टू इंटू वन होता, एक प्लेस भर दिया एक प्लेस नहीं भरा, टू इंटू वन क्या होता, टू आता, केवल ए बी या बी है। उस केस में मैं कहता टू पी टू, तो टू पी टू का आंसर टू ही आता। जब रेपिटेशन अलाउड है तो कभी परमुटेशन या कॉम्बिनेशन लग ही नहीं सकता। मतलब टॉपिक तो वही चल रहा है, लेकिन एक्चुअली देखो तीन एक्सरसाइज थी हमारे परमुटेशन कॉम्बिनेशन में। पहली एक्सरसाइज में क्या था, केवल मल्टीप्लीकेशन, सेकंड में प्योर परमुटेशन, थर्ड में प्योर। तो जब रेपिटेशन अलाउड होना बंद हो गया तब भी तो शुरुआत हुई परमुटेशन की एंड देन कॉम्बिनेशन की। तो यहाँ पे तो आप दोनों को सेम सेक्शन मिल सकता है ना, तो पहले और दूसरी प्लेस को भी आप ए और ए से भर सकते हो, पहली दूसरी को, तो रेपिटेशन अलाउड हो गया। तो मैं ये तो कह सकता हूँ कि चैप्टर तो परमुटेशन है, लेकिन उसमें एक्चुअल परमुटेशन वाला फॉर्मूला नहीं लग सकता, टू पी टू नहीं लगा सकता। टू पी टू का आंसर टू होता है, वो कब लगता, जब रेपिटेशन अलाउड नहीं होता, जैसे ए बी बी है तो दो केसेस बनते हैं, टू पी टू बी टू ही होता है।
यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ़ केसेस निकालने के लिए तो वही मल्टीप्लिकेशन थ्योरम लगेगी कि पहले केस को हम दो जगह से भर सकते हैं, दूसरे केस को भी हम दो जगह से भर सकते हैं, टू इंटू टू फोर। जैसे इससे पिछले क्वेश्चन में जो था repetition allowed and repetition not allowed था ना, तो रेपिटेशन अलाउड वाला जो केस था उसमें अपन परमुटेशन का फॉर्मूला नहीं लगा सकते थे। अब वहाँ पे तो चलो स्पेसिफिकली उसने कह दिया कि इधर पाँच आना चाहिए, इधर सात आना चाहिए, इधर डिविजन, तो वहाँ पे तो एक एक कोई सोचना पड़ेगा। जब ऐसा कुछ ना होता भी किधर क्या आना चाहिए किधर क्या आना चाहिए, किसी में कुछ भी भर दो, तो वहाँ पे अपन परमुटेशन का फॉर्मूला लगा सकते थे। कब? कब? जब रेपिटेशन अलाउड नहीं था, सेकंड केस। फर्स्ट केस में तो हम वैसे भी नहीं लगा सकते। ठीक है, सारी बातें क्लियर हैं? ओके, चलें आगे। कैसे बताओ, बताओ मुझे सॉल्यूशन बताओ, टेल मी। आज जाना है आपको? जाओ। अच्छा, चालीस बच्चों में से एक बच्चा इधर से सेलेक्ट हो, वो वाले तरीका कह रहे हो? हाँ, तो कॉम्बिनेशन वाला होगा फिर, परमुटेशन वाला नहीं होगा
नीचे हाँ
फिर। इसमें कॉम्बिनेशन हो, देखो कैसे होगा वो भी देख लो। क्वेश्चन चेंज कर दिया फिर मैंने, मतलब क्वेश्चन के सोचने की अप्रोच चेंज कर दी। हम ऐसे कर सकते हैं इसको। क्या हो गया? हम्म, चलो स्टार्ट हो गया। देखो हम ऐसे कर सकते हैं कि अगर हमको अगर हमको दोनों को सेम सेक्शन में करना है, है ना, हमारे पास हंड्रेड है, सेक्शन ए में कितने हैं फोर्टी एंड सेक्शन बी में कितने हैं सिक्सटी। ठीक है, फोर्टी प्लस सिक्सटी हंड्रेड हो गए। अब अपने को क्या करना है, दोनों को सेम सेक्शन में करना है, तो यानी कि दोनों या तो इस सेक्शन के या दोनों इस सेक्शन के, तो यानी कि आपको फोर्टी में से ही दोनों बच्चे चाहिए या फिर आपको सिक्सटी में से ही दोनों बच्चे चाहिए, यही करना है। तो क्या होगा, फोर्टी सी टू, चालीस में से दोनों बच्चे होने चाहिए। अगर चालीस में से दोनों बच्चे हुए out of hundred C two, ऐसे ही किया, या फिर प्लस और लगाते हैं sixty C two divided by hundred C two. ये तो पहले क्वेश्चन का आंसर है, सॉल्व करें इसको। फोर्टी सी टू को क्या लिख सकता हूं मैं, forty into thirty nine.
और हंड्रेड सी टू क्या लिख सकते हैं अपन? Hundred into ninety nine upon two तो कट जाएगा नीचे से नीचे। अपॉन टू अपॉन टू काट दिया मैंने, ठीक है? प्लस सिक्सटी सी टू का मतलब sixty into fifty nine divide by hundred C two वही हंड्रेड इंटू नाइनटी नाइन तो हंड्रेड इंटू नाइनटी एलसीएम आ गया हंड्रेड इंटू नाइनटी नाइन तो। सो लेट्स इनको ऐड करेंगे हम। So forty into thirty nine sixty into fifty nine को सॉल्व करना है। करो। ज़ीरो फोर नाइन जा thirty six remainder three four three जा twelve and three fifteen zero six nine जा fifty four remainder five six five जा thirty and five thirty five. Then we will solve it thirty five and fifteen five thousand fifty one hundred हो गया ये divided by hundred into ninety nine. So zero से ज़ीरो ज़ीरो से zero thirty three by seventeen यही आंसर आ रहा है क्या? सो
तो पहले
आंसर पहले वाला अलग था, पहले क्या आया था?
थर्टीन बाय
पहले वाला आंसर क्या आया था बताना एक बार। वो डिलीट हो गया। पहले हमने सॉल्व किया था। अपन ने बना A A A B B A B B okay so दोनों को सेम सेक्शन मिले तो ए ए बी बी ओके देखो आंसर तो ये है, पहले वाला गलत है, लेकिन पिछली वाली अप्रोच से भी आंसर लाया जा सकता है। हमने पिछली बार कैलकुलेशन गलत करी है। कैलकुलेशन क्या गलत करी है सुनो। Probability सेम सेक्शन में आने की Probability आपने क्या करी? Probability ऑफ़ ए ए और Probability ऑफ़ बी बी ये करी? ठीक है, इसके बाद हमने क्या किया? Probability of A into probability of A तो एक्चुअली ये वाला जो तरीका है, ये Class 12th में डिस्कस होगा तो अभी के लिए तो आप यही तरीका यूज करेंगे। ये ज़्यादा अप्रोचेबल तरीका है as per the class eleventh. इसमें थोड़ी कंडीशनल Probability का रोल है, वो क्या होती है सुनो। Plus probability of B into probability of B. देखो, बहुत सारे इवेंट्स ऐसे होते हैं जो एक दूसरे के घटित होने की संभावना को इफेक्ट नहीं करते हैं और बहुत सारे करते हैं। उनको हम उनको बोलते हैं मैथमेटिकल लैंग्वेज में इंडिपेंडेंट इवेंट्स और डिपेंडेंट इवेंट्स। तो देखो, अगर Probability ऑफ़ ए यानी कि एक बच्चे को ए सेक्शन मिला, एक बच्चे को ए सेक्शन मिला, उसकी संभावना क्या है? फोर्टी बाई हंड्रेड, जिसको हमने क्या लिखा? फोर्टी बाई हंड्रेड ही लिख दिया एक बार के लिए। अब दूसरे को भी ए मिले, उसकी संभावना भी हम फोर्टी बाई हंड्रेड लिख रहे हैं, वो गलत कर रहे हैं ना। दूसरे को तो thirty nine by ninety nine की संभावना से मिलेगा ना ये सेक्शन, समझिए thirty nine by ninety nine, क्योंकि टोटल में से भी एक कम हो गया।
और फेवरेबल में से भी, दोनों को ए चाहिए। तो हमने पिछली बार क्या गलती करी, हमने forty by hundred into forty by hundred ही कर दी, ये गलती करी। अच्छा forty by hundred into forty by hundred भी होता है, कब होता है? जब ये दोनों इंडिपेंडेंट हो। इंडिपेंडेंट हो मतलब ये इसकी संभावना को इफेक्ट नहीं कर रहा और ये इसकी संभावना को, अब ये दोनों डिपेंडेंट है, ये हो जाएगा तो उसकी संभावना पे फर्क पड़ेगा। अब ये डिपेंडेंट इवेंट्स है, है ना, ठीक है। अब आगे चलो, प्लस अब दोनों को बी मिले तो पहले वाले को बी मिलेगा फोर्टी सिक्सटी बाय हंड्रेड की संभावना से, टेल मी, और दूसरे वाले को भी बी मिले तो अब फेवरेबल एक कम हो गया नाइनटी नाइन। अब जब आप इसको सॉल्व करोगे तो सेम आएगा, चेक कर लो, हंड्रेड इंटू नाइनटी नाइन, यानी ये वाला आंसर करेक्ट है, और कर उससे भी सकते हैं, इससे भी कर सकते हैं ना। फोर्टी इंटू थर्टी नाइन वही आ रहा है और सिक्सटी इंटू फिफ्टी नाइन वही आ रहा है, तो आंसर सेम ही आने वाला है यहाँ पे, फिफ्टी वन बाय हंड्रेड यानी कि सेवनटीन बाय थर्टी थ्री। तो अगर आप इस अप्रोच से करो तो कर सकते हो, लेकिन फिर कैलकुलेशन ये करनी है, वो नहीं करनी जो हमने पहले किया। हमने पहले तो क्या कर दिया, two by five into two by five कर दिया, यानी actually forty by hundred into forty by hundred ही कर दिया, जो कि गलत है। ओके डन। अब डिफरेंट सेक्शन की या तो वन में से माइनस कर दो। अब डिफरेंट सेक्शन की पहले कॉम्बिने, चलो हमने जो किया उसके हिसाब से देख लेते हैं। तो डिफरेंट सेक्शन के हमने कौन कौन से केसेस लिए, Probability ऑफ ए बी और Probability ऑफ बी ए, यही दो केसेस लिए बोलो। तो यानी कि probability of A multiplied by probability of B plus probability of B multiplied by probability of A. Okay, तो Probability ऑफ ए पहले वाले को ए मिले फोर्टी बाय हंड्रेड संभावना होगी, दूसरे वाले को बी मिले तो बी के साठ के साठ बच्चे बाकी हैं, लेकिन टोटल कम हो चुका है, फेवरेबल तो वही है लेकिन चलो। सिमिलरली इधर पहले बी को मिल जाए तो सिक्सटी बाय हंड्रेड और दोबारा में फिर ए दूसरे बच्चे को forty by ninety nine. So इसमें भी hundred into ninety nine will be taken as LCM, tell me. And what will do, forty into sixty, forty into sixty, दो गुना कर दो, two into forty into sixty, तो इसको काटो तो जीरो से जीरो गया, जीरो से जीरो गया, ओके, टू ये थ्री से काटो तो थर्टी थ्री, थ्री टू जा सिक्स, बस दैट्स इट, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, नहीं टू फोर जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन बाय थर्टी थ्री। और वैसे भी आप चेक कर सकते हो seventeen by thirty three, one में से माइनस करके भी हम देख सकते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन का आंसर तो अपन वो वैसे कर ही सकते हैं, जैसे हम पहले कर रहे थे, कैसे probability they both enter the same section will be equal to one minus probability they enter the same section, यानी कि one minus seventeen by thirty three की इसमें सिक्सटीन में। ये तो आप कभी भी कर सकते हो, किसी भी अप्रोच में चले जाओ, दुनिया की किसी भी अप्रोच में चले जाओ, ये काम तो कर ही सकते हो। अब बात करते हैं परमुटेशन कॉम्बिनेशन से इसको करें तो इधर इधर चेंजेस करके देखो, पहले ए बी, पहले ए बी मतलब पहले वाले को ए मिला, यानी फोर्टी में से एक बच्चा। अब साथ में जब दोनों काम होते हैं तो मल्टीप्लाई करते हैं, साठ में से भी एक बच्चा डिवाइडेड बाय सौ में से दो बच्चे, टोटल केसेस। या तो ये हुआ होगा, या फिर साठ में से एक बच्चा, मतलब पहला वाला बच्चा इसमें से, दूसरा बच्चा बच्चा इसमें से, और हंड्रेड सी टू। तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा हंड्रेड सी टू तो हंड्रेड इंटू नाइनटी नाइन नीचे आ जाएगा, और forty C one into forty C one क्या होता है फोर्टी, सिक्सटी सी वन क्या होता है सिक्सटी, तो फोर्टी इंटू सिक्सटी प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा sixty into forty. So you can see forty into sixty, sixty into वही सेम आंसर आ रहा है। पी क्यों आएगा? We are not arranging them, we are just selecting them. उनको खड़ा थोड़ा करना है एक लाइन में, वी आर जस्ट सेलेक्टिंग. भाई चालीस इस सेक्शन में से एक बच्चा चाहिए, इस सेक्शन में से एक बच्चा चाहिए, ठीक है, क्लियर है? तो सी ही आएगा, पी नहीं आएगा। ओके, एनी अदर क्वेरी और डाउट टेल मी। अच्छा, वन मोर थिंग, अभी के लिए अगर Class 11th में अभी आपके जैसे एनुअल एग्जाम्स वगैरह होते हैं, इफ अगर ये क्वेश्चन आता है तो यू विल यूज दैट तरीका जो हमने क्लास में डिस्कस किया, दैट मीन्स ये वाला तरीका। ये वाला तरीका अभी इसलिए नहीं यूज कर सकते क्योंकि एक्चुअली देखो इसमें भी अभी हम बहुत सारी चीजें गलत लिख रहे हैं। ये Probability of A लिखा है ना हमने, तो ये दोबारा Probability of A नहीं लिख सकते। अगर लिख रहे हो तो फिर फोर्टी बाई हंड्रेड ही लिखना पड़ेगा। इसको पता है क्या लिखते हैं? इसको, इसको बोलते हैं कंडीशनल Probability। इसको लिखने का नोटेशन होता है ए ऑन ए। इसको लिखने का नोटेशन क्या होता है? A on A. A on A का मतलब होता है कि एक बार ए हो चुका है, अब दोबारा ए हो। जैसे इसमें, अ, ए हो चुका है और बी अप कर रहे हो तो इसको क्या लिखेंगे? बी ऑन ए। इसको, इसमें बी हो चुका है और अब ए कर रहे हो तो ए ऑन बी। तो ये नोटेशन अभी हम इस साल यूज ही नहीं कर सकते। आंसर तो हमने लिख दिया सिक्सटी बाई नाइनटी नाइन, लेकिन ये गलत लिखा है देखा जाए, समझ गए? So you will not use this method for this year, you will use this method only जो हमने क्लास में डिस्कस किया था। नो डाउट्स, चलें आगे। Okay, last question. Three houses are available in a locality. Three persons apply for the houses. Each applies for one houses without consulting others. What's the probability that all the three apply for the same house? तीन लोग हैं, तीन घर हैं, तीनों लोग तीन, अ, घर के लिए अप्लाई करते हैं। जैसे चिट्ठी डाल के आ जाते हैं कि मेरे को हाउस नंबर वन चाहिए, कोई कहता है मुझे हाउस नंबर टू चाहिए, मेरे को कहता है हाउस नंबर थ्री चाहिए। अच्छा, consulting others, without consulting others वो उसको अप्लाई करते हैं, बिना एक दूसरे से बातचीत किए वो उसको अप्लाई करते हैं। समझ आया? मतलब, मतलब ये इसकी सेम Probability निकाल लिया ना। तो कितने मार्क्स का क्वेश्चन है? तीन। आप आधे मार्क्स दे दो बस। उसने ये नहीं किया कि फोर्टी बाई हंड्रेड के बाद इधर thirty nine by ninety nine नहीं किया और इधर फिफ्टी नाइन बाई नाइनटी नाइन नहीं किया, इधर सिक्सटी बाई नाइनटी नाइन नहीं किया, इधर फोर्टी बाई नाइन। आप गलतियाँ मार्क करो, फोर्टी बाई हंड्रेड को काट के लिखो इधर थर्टी नाइन बाई नाइनटी नाइन, ताकि उसको, उसको पता रहे क्या गलती है, एंड फिर एग्जैक्ट हाफ मार्क्स दे दो उसमें, ठीक है। अच्छा, इंडिपेंडेंट हो या डिपेंडेंट हो, दोनों के Probability का सम तो बनाएगा, क्योंकि आपने दोनों इंडिपेंडेंट अप्रोच से किए तो अभी भी Probability का सम बना रहा है, फिर आपने दोनों डिपेंडेंट अप्रोच से किए तो भी Probability का सम, लेकिन अगर आप एक इंडिपेंडेंट से और एक डिपेंडेंट से करोगे तब Probability का सम वन नहीं आएगा, क्योंकि तब तो आप दोनों का मिक्स कर रहे हो।
करें? चलो, अब तीन घर हैं, तीन ही लोग हैं, विदाउट कंसल्टिंग अदर्स वो अप्लाई कर रहे हैं, चिट्ठी लिख के आ रहे हैं कि मेरे को ये वाला घर चाहिए, मतलब ए बी से बात नहीं कर रहा, वो ऐसे नहीं पूछ रहा कि अच्छा तूने घर नंबर एक अप्लाई किया तो चल मैं दो अप्लाई कर देता हूँ, तूने दो किया तो चल मैं पहला अप्लाई कर देता हूँ, तूने तीसरा किया तो मैंने, ये एक दूसरे से बातचीत वो नहीं कर रहे हैं, किसी को नहीं पता किसी ने क्या किया है, क्योंकि अगर ये बातचीत करें तो फिर ये अगेन डिपेंडेंट इवेंट्स हो जाते हैं, कंडीशनल Probability का केस हो जाता है जो कि अगले साल आएगा। अब ये इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट मतलब आप, आप इंडिपेंडेंट हो, आपकी चूज करने के लिए आप इंडिपेंडेंट और आप इंडिपेंडेंट, ठीक है। तो तीन घर तीन लोग, पहले तो टोटल केसेस कितने होंगे वो सोचना है, और फिर उसमें से फेवरेबल क्या चाहिए, तीनों सेम घर के लिए अप्लाई करें, ये फेवरेबल चाहिए, तीनों के तीनों लोग से घर, सेम घर के लिए अप्लाई करें इसे। तो देखो मेरे पास लेट से तीन हाउसेस हैं, तो हाउसेस को लेट से मैं एच वन, एच टू और एच थ्री से डिनोट करा देता हूँ, H one, H two, H three, और तीन ही पर्सन हैं, उसको मैं पी वन, पी टू और पी थ्री से अप्लाई कर देता हूँ। ओके, अब आप सैंपल स्पेस या तो हाउसेस के हिसाब से बनाओ या पर्सन्स के हिसाब से बनाओ। जब आप हाउसेस के हिसाब से बनाओगे तो पर्सन फिक्स हो जाएगा P one, P two, P three, और अगर आप पर्सन के हिसाब से बनाओगे तो हाउस वन फिक्स हो जाएगा, house one, house two, house three. तो बेटर ये होगा कि हम हाउसेस के हिसाब से बनाएँ और पर्सन को फिक्स कर दें। तो सैंपल स्पेस ड्रॉ कर रहा हूं मैं, पहला नंबर हमेशा पी वन का हर केस में, दूसरा नंबर पी टू का और तीसरा नंबर पी थ्री का, ये फिक्स कर दो, या फिर हाउस फिक्स करके पर्सन को शफल करो, पर्सन फिक्स करके। तो पहला पर्सन क्या क्या, हाँ पी हो सकता है कि सर पहला पर्सन हाउस वन के लिए अप्लाई करे, दूसरा पर्सन भी हाउस वन के लिए अप्लाई करे और तीसरा पर्सन भी हाउस वन के लिए अप्लाई करे, पॉसिबल है ना, क्योंकि कंसल्ट तो कर नहीं रहे। अब ये भी हो सकता है कि पहला पर्सन हाउस वन के लिए करे, ठीक है, दूसरा पर्सन भी हाउस वन के लिए करे, लेकिन तीसरा पर्सन हाउस टू के लिए करे। ये भी हो सकता है कि पहला पर्सन हाउस वन, दूसरा पर्सन हाउस वन, लेकिन तीसरा पर्सन हाउस थ्री के लिए करे। तो तीसरे के लिए आपने तीन केसेस बना दिए, अब दूसरे के लिए तीन केसेस बना दो, ठीक है। तो पहला पर्सन हाउस वन के लिए करे, दूसरा एच टू के लिए करे और तीसरा अगेन एच वन के लिए करे। और अगला केस बताओ, एच वन, एच थ्री और फिर एच वन, ठीक है, डन। अब पहले पर्सन को चेंज कर दो, एच वन बहुत देर तक तू H one, H one, H one रह लिया, अब तू एच टू हो जा, H two, H one, H one, अब तू तीसरा बन जा, H three, H one, H one, okay. और अब H one, H one, H one हो गया था तो H two, H two, H two, yes, और फिर H three, H three, H three. अब देखो ध्यान से, कोई केस छूटा क्या? बहुत सारे केसेस छूट गए बेटा। कितने केसेस से काउंट करो, अभी तक कितने केसेस हुए हैं? नो। कितने केसेस हो सकते हैं, चलो ये बताओ।
तीन जगह है, तीन लोगों से भरनी है, रेपिटेशन अलाउड है, three into three into three, twenty seven cases possible हैं। तीन जगह है, person one, person two, person three. Person one को आप house one, house two, house three से भर सकते हो। फिर रेपिटेशन अलाउड है क्योंकि एक दूसरे से कंसल्ट नहीं कर रहे हो, तो ऐसा नहीं कि उसने हाउस वन सेलेक्ट कर लिया तो आपके लिए एक ऑप्शन कम हो गया, आपके लिए अभी भी तीन ऑप्शन है। पर्सन टू भी तीन घर सेलेक्ट कर सकता है, तीनों में से कोई भी सेलेक्ट कर सकता है। तो ट्वेंटी सेवन केसेस बनने चाहिए, ये पहले सोचना है, फिर सैंपल स्पेस बनाना शुरू करना है। यानी number of outcomes in sample space क्या हो जाएगा, थ्री का क्यूब यानी कि ट्वेंटी सेवन। अब अभी तक तो केसेस पूरे हुए नहीं। अब देखो, अगर आप केसेस ना भी बनाओ तो भी आप आंसर लिख सकते हो। आपको संभावना लिखनी तीनों सेम, तीनों जो है सेम घर के लिए अप्लाई करें, तो सेम घर के लिए अप्लाई करें तो तीन ही केस हैं, H one H one H one, H two H two H two, three out of twenty seven answer तो पता है। बट अब हमने केसेस बनाना शुरू किया है तो अब हम खत्म भी करेंगे, ठीक है, क्योंकि कभी ना कभी हम फंस सकते हैं। अभी तो बिना केसेस बनाए काउंट हो गया, लेकिन क्वेश्चन ऐसे होता, कुछ अलग क्वेश्चन पूछता कि क्या संभावना है कि दो लोग तो सेम घर के लिए अप्लाई करें और एक डिफरेंट के लिए करें, या पर्सन वन तो एच वन के लिए करे और पर्सन टू कुछ भी करे, या person one person three same के लिए पर्सन टू कुछ भी करे, तो फिर उसके लिए तो केसेस बनाने पड़ते हैं। So let's start making cases. तो one two three four five six seven eight nine तो बन चुके हैं। आगे बताओ, सोचो क्या रह गया।
H three H two H one.
अब देखो हमने बनाना ना थोड़ा सा गलत स्टार्ट किया। अब देखो मैं कैसे बना रहा हूँ, बिल्कुल सीक्वेंस में। ऐसे केसेस में हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो फर्स्ट घर को फिक्स, फर्स्ट पर्सन का एच वन फिक्स कर देंगे, एच वन फिक्स हो गया, और इन दोनों को शफल करेंगे। तो इन दोनों में वही tossing a coin two times, H one H one, H one H two, H two H one, H two H two, tossing a coin two. फिर एच टू के हिसाब से वही ये चार केसेस बने तो भी बारह ही हो रहे हैं, तो भी बारह ही हो रहे हैं, तो फिर सत्ताईस क्यों नहीं हो रहे हैं? चलो एक बार ये करते हैं, चलो एक बार करते हैं। एच वन को फिक्स किया, अब एच वन को फिक्स करके H one H two, H one को फिक्स करके एच टू एच वन, ठीक है ना, और एच वन को फिक्स करके एच टू एच टू।
H three तो अभी तक आया नहीं कहीं।
अच्छा एच थ्री तो आया ही नहीं अभी कहीं पर भी, ओके एक मिनट रुको। तो अभी हमने क्या किया, H one H one fix किया हर जगह, H one H one H one H one, और बचे हुए दो प्लेसेस में एच वन एच टू को शफल किया। तो अब एच वन एच टू को सफल किया है तो एच वन एच थ्री को भी करो और फिर एच टू एच थ्री को भी करो। तो ये चार केसेस ये हो गए। चलो करो, हाँ बताओ नेक्स्ट क्या हो जाएगा। एच वन तो फिक्स कर दिया मैंने, एच वन एच थ्री,
वन और थ्री को करना
पहले हमने क्या किया वन और टू को किया, और वन और थ्री को करेंगे फिर टू और थ्री को करेंगे, है ना, ठीक है। तो एच वन इधर तो फिक्स कर दिया, H one H three, H one H three H one बस दो ही बनेंगे। H one H H one H one H three और H one H three H one
H one H
H one H one H three और H one H three H one यही तो बनेंगे दो केसेस अब वन और वन हो गया वन और two one
H three H three
H one क्या कह रहा है आपने?
H one H three H three
अच्छा दोनों जगह थ्री और फिर दोनों जगह वन
ऊपर
वन तो ऊपर आ गया तो H one H three H three okay ठीक है। अब टू और थ्री को करो।
Two
H one H two H three और फिर H one H three H two okay ठीक है H one H three H three रह गया ना, और H one H two H two भी रह गया। H one H two H two आ गया, लेकिन H one H three H three नहीं आया। ये भी आ गया। तो टोटल केस काउंट करो अभी कितने हो गए? नौ हो गए क्या? नौ हो गए तो बस अब अब ऐसे ही स्टार्टिंग में हर जगह एच वन था तो स्टार्टिंग में हर जगह एच टू हो जाएगा और स्टार्टिंग में हर जगह एच थ्री हो जाएगा। ठीक है? So in this algorithm one two three four five six seven eight nine nine cases हैं। नाइन केसेस ही जब बनेंगे जब एच टू से स्टार्टिंग करेंगे और नाइन केसेस ही तब बनेंगे जब हम यही सारा काम एच थ्री से स्टार्ट करेंगे। सो टोटल सत्ताईस केसेस बनेंगे। टोटल केसेस अब इसमें से मुझे क्या चाहिए? फेवरेबल केस फेवरेबल केस केवल मेरे, उसको इवेंट मान लो event space A favourable case है कि तीनों तीनों क्या है? सेम घर के लिए अप्लाई करें। तो तीनों सेम घर के लिए अप्लाई करें तो H one H one H one H two H two H two H one H one H one comma H two H two H two comma H three H three H three this is the only possibility so total favourable cases कितने हो गए आपके? कितने हो गए? थ्री सो Probability निकालने के लिए रिक्वायर्ड Probability हो जाएगी हमारी favourable cases divided by total cases यानी कि N of A divided by N of S ठीक है? यानी कि थ्री बाय ट्वेंटी सेवन यानी कि वन बाय ठीक है? समझ आया? और कोई अप्रोच इसको करने की? थ्री सी वन कितना होता है? Three three C one three होता है ना? और three C one into three कितना होता है? नाइन।
और तो कोई अप्रोच नहीं लग रही, ये लग रही है, ठीक है। अगेन इस वाले क्वेश्चन, पर्टिकुलर इस क्वेश्चन में सैंपल स्पेस ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है, आप परमुटेशन कॉम्बिनेशन का सहारा ले सकते हो कि तीन प्लेसेस हम तीन जगह से भरेंगे, तो three into three into three total cases twenty seven, और उसमें से फेवरेबल जो चीज पूछी है वो ऐसी पूछी है जो उंगलियों पे काउंट कर सकते हैं, सेम केस सेम घर वाली, जिसको अपन ट्रिपलेट भी बोलते हैं, तो ट्रिपलेट तीन ही बनेंगे, H one H one H one H two H two H two H three, तो थ्री आउट ऑफ ट्वेंटी सेवन। चले next last question second option पे, ये किया था किसी ने attempt? No one, okay. And this was also from the outside of NCERT. Fifth question पूरा आउटसाइड ऑफ एनसीईआरटी था, ठीक है। तो एक क्वेश्चन तो बनता है इनोवेटिव नेक्स्ट ईयर के हिसाब से। The probability that Saumya will commit a fraud, ये आया था कुछ समझ में बाद में? देखो कोई इंसान फ्रॉड करे इसकी संभावना है ये, तो नहीं करने की संभावना पता लगा सकते हैं टू बाय फाइव। अब फ्रॉड करने के बाद दो चीजें होंगी, या तो कॉट होगा या नॉट कॉट होगा, पकड़ा जाना या फिर नहीं पकड़ा जाना। तो पकड़े जाने की संभावना वन बाय टू है, तो ऑब्वियसली नहीं पकड़े जाने की संभावना भी one by two. Chances of her going to jail, जो अब अपने को चाहिए उसके हिसाब से क्या क्या इवेंट होना चाहिए, फ्रॉड करने वाला इवेंट होना चाहिए, साथ में कॉट नॉट कॉट में से कॉट वाला इवेंट होना चाहिए। ओके, समझ गए। तो हम क्या करेंगे, हमको जब नंबर ऑफ इवेंट्स गिवन हो तो हम मान लेते हैं, पहले सपोज करो कि ए इवेंट मान लेते हैं Saumya will commit a fraud, Saumya will commit a fraud, okay, and B event मान लेते हैं Saumya will be caught, Saumya will be caught, पकड़ी जाना, ओके। अब बेस्ड ऑन दिस इंफॉर्मेशन हमको क्या क्या गिवन है वो देख लेते हैं। तो Saumya will commit a fraud की आपको Probability दे रखी है three by five in the book, in the question, और सौम्या विल बी कॉट इसकी Probability दे रखी है आपको वन बाय टू। ये दो चीजें आपको दे रखी है। अब पूछा गया आपसे probability Saumya will go to jail, Saumya will go to jail. अब जेल जाने के लिए दो काम जरूर करने जरूरी है अगर कभी किसी को जाना हो तो। एक तो आपको फ्रॉड करना है, फ्रॉड करके फिर पकड़े जरूर जाना है, क्योंकि अगर आप पकड़े नहीं जाओगे तो भी बहुत सारे लोग फ्रॉड करके बिना पकड़े जेल में नहीं जा सकते। सो आपको ये काम भी करना है, Saumya will commit a fraud. अच्छा, इसमें प्रैक्टिकल बातें नहीं आती, जब हम पढ़ाई करते हैं तो पढ़ाई में थ्योरेटिकल बातें ही चलती हैं, प्रैक्टिकल पढ़ाई ये नहीं आती। आप ऐसे नहीं कर सकते कि सर खूब लोग तो ऐसे हैं जो बिना फ्रॉड करे भी पकड़े जाते हैं, बेचारे निर्दोष होते हैं, तो वो सारी चीजें नहीं जाती इसमें, प्रैक्टिकल लॉजिकल बात होती है बस, है ना, जो असली दुनिया में हो रहा है वो चीजें हम इसमें नहीं लाते। Saumya will commit a fraud and, and मतलब ये काम तो हो ही सही, ये काम भी हो, she will be caught.
and she will be caught. तो यानी कि probability of A intersection B, intersection में हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई, बोलो। तो ए की Probability है थ्री बाय फाइव, बी की है one by two, three by ten, answer. बस इतना ईजी था। अब इसमें पूछता कि जेल नहीं जाने की संभावना, तो seven by ten, one minus three by ten, ठीक है। मान लो नहीं जाने की Probability पूछता तो कैसे निकालते हैं? एक तरीका तो ये one minus three by ten, लेकिन दूसरा तरीका यहाँ से ए डैश की निकालो टू बाय फाइव, यहाँ से बी डैश की निकालो। अब ए डैश और बी डैश की मदद से निकाल सकते हैं क्या जेल नहीं जाने की Probability? कैसे? तो two by ten answer two गलत है ना। तो देखो फिर नहीं जाने के और तरीके भी हैं। आप फ्रॉड करो, पकड़े मत जाओ, तभी भी तो नहीं, जेल नहीं जा रहे हो, ठीक है। तो नहीं जाने के तरीके क्या क्या हैं? फ्रॉड करोगे ही नहीं, हाँ पकड़े जाओ, वो भी एक तरीका है, है ना। तो ए इंटरसेक्शन बी डैश, और बताओ, प्लस आप फ्रॉड करो और पकड़े नहीं जाओ, तभी भी आप जेल नहीं जाओगे। और दूसरी चीज, आप फ्रॉड नहीं करो और पकड़े जाओ तो भी तो आप जेल नहीं जाओगे, तो भी तो आप जेल नहीं जाओगे, क्योंकि आप पकड़े तो गए लेकिन आप फ्रॉड ने आपने किया ही नहीं था, तो निर्दोष साबित हो जाओगे ना।
नहीं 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 पर जा तो सकते हैं पकड़ के ले जाए तो।
लेकिन जाने के लिए तो ये दोनों काम चाहिए ना बेटा।
तो एक ही तो होगी।
आपने इसमें से केवल ये किया है, ये नहीं किया है, तो आप जेल नहीं जाओगे ना, समझ गए। तो नहीं जाने का ये केस भी बनेगा कि ए डैश इंटरसेक्शन बी, ठीक है, और दोनों का डैश करूँ तो मतलब आप फ्रॉड भी ना करो, पकड़ तो फिर तो क्यों जाओगे, है ना। ओके, तो इसमें करना जरा, तो three by five into one by two plus two by five into one by two, ये करना जरा। सो थ्री बाई टेन, अभी भी एक केस रहेगा शायद, two by ten, that means कितना आया फाइव बाई टेन, और इधर कितना आ रहा था थ्री बाई टेन, तो टू बाई टेन Probability इसकी बचती है बी ए डैश और बी डैश की। हाँ जाओ पकड़े, वो भी नहीं जाओ, भी जाओ, तो ये भी ऐड होगा मतलब इसमें, ठीक है। तो उसमें भी तो आप नहीं जा रहे हो ना जेल भाई। A B A dash B dash के चार कॉम्बिनेशन पॉसिबल हैं, A B, A B dash, A dash B और ए डैश बी डैश। तो एक केस में ही आप जेल जा रहे हो, बाकी तीन केसेस में आप जेल नहीं जा रहे हो। तो अगर नहीं जाने की Probability पूछी तो तीसरा भी ऐड करूँगा मैं, तो यानी कि प्लस टू बाय टेन भी करूँगा, यानी कि ये सेवन बाय टेन ऐसा है, ठीक है। सो इस तरीके से कर सकते हो, नहीं तो सही तरीका तो ये है कि ये निकाल के निकाल। चलो, सो एनीवेज आपका यहाँ पे ये एक्सरसाइज कवर होती है, टेस्ट एनालिसिस कवर होता है, चैप्टर कवर होता है एंड साथ में कोर्स भी कवर होता है, ठीक है। सो कंग्रेचुलेशंस, 11th क्लास का कोर्स यहाँ पे खत्म होता है। कितने महीने में किया हमने ये कोर्स?
हाँ लेकिन हमने बहुत गैप दे दे के किया, तो नहीं तो ये कोर्स काफ़ी टाइम पहले हो जाता। एनीवेज, तो अभी भी मैं कहता हूँ इलेवंथ का कोर्स अभी भी आपके पास टाइम है तो पूरा रिपीट कर लो अच्छे से, ताकि ट्वेल्थ के एंट्री में अपने को दिक्कत ना आए। ठीक है, चलो, thank you so much for listening to us, have a nice day, keep learning.